और आज का first नवर प्रश्न है कि बात चीती साहित्य की कौन सी विध्या है याने कारते कि बात जी जो पार्ठ है या साहित्य की कौन से विध्या है आपको बताने है कौन सी विध्या है तो जो भी कहा था या किस परकार की कहानी है ध्रम परधान चरित्र परधान भापरधान और डी है करम परधान तो जो उसने कहा था यह जो कहानी है यह कहानी है करम परधान की अपसन में जो डी है बिलकुन ही राइट एंसर हो जेगा और बात करें उसने कहा था इस पार्ट के जो लेखक हैं वह चंद्रधर सारमाय गुलेरी जी हैं याद रखेगा और जो बात चीत के जो लेखक हैं वह बाल कृष्ण भर्ट जी हैं याद रखेगा काफी मत पूर प्रशन है तो डी के साथ इसका सही अंसर चला जाएगा तो चले अब नेक्ष्ट प्रश्ण को देखते हैं और यह महां पर प्रश्ण ही कि जेः परकास नरायन गवारा रचीत पारट का नाम कया है प्रगठी और समाच्चन व quickest्रमे अक लापन बात चीत और डी हैं संपूर्न करांती यानि कि option number जो दी ये बिलकुल ही विलकुल ही अंसर हो जएगा जो भी दोस्त option ma 4 के जो लेखक हैं वह नामोर सी जी है और बात चीत को जानते ही हैं बालकरिष्न भर जी और हंसते हैं मेरा अकलापन इस बारאל के जो लेखक हैं वह मल्याग्य जी हैं दोस्तों तो चारो अप्सन को इसलिए डिसकस किया जा रहा है ताकि एक भी परश्णूतर इससे बाहर ना जाए 100% गरांटी के साथ कहते हैं कि अगर इस रीज को अच्छे से त्यारी कर लेते हैं हिंदी में अब अबजेक्टी में एक भी परश्णूतर नहीं चोटेगा नेक्ष्ण परश्ण की दीनकर को कौन राष्टिय समान मिला था पदमेश्री भारत रतने पदमेभूशन और पदमेभूशन तो जल्दी से आपका एंसर आ जाना चाहिए अब तक कि इसका राइट ए सिर्षक कहानी के लेखक कौन है काफी मत्यपूल प्रस्ण है कि रोज सिर्षक कहानी के लेखक कौन है तो अब तक आपका एंसर भी आगया होगा कि इसके जो लेखक है सचीदा नहीरा नवाचान यग्यजी है यहनिकि एक साथ इसका राइट एंसर चला जाएगा और बात कर और उदय प्रकास के द्वारा तो तीरिच ही पार्ट लिखा गया है यह तो सभी को मालूम होगा तो अप्शन नमर जो ए है इसका राइट एंसर होजेगा रोज सिर्षक कहानी के लेखक है अग यह जी सेशन अच्छी लेग रहे होती से लाइक जरूर कीज़ेगा दोस्तों वह थे गरे संकर विद्यार थी जी यानि कि अप्शन नमर जो ए है बिल्कुल ही सही एंसर होजेगा इसे वीडियो में ब्याकरण और हिंदी के जितने भी महत्तपुन अबजेक्टिव है वो सभी को सामिल किया गया है याद रखेगा और यहाँ प्रशन के ओ सदानीरा सिर् चंद्र माथूर के साथ इसका सही अंसर चला जाएगा और नमर सीप्रगति और समाज के लेख़क हैं और उद्व परकास तो जानते ही हैं तिरीष पाठ के लेख़क हैं और मोहाराकेस की बात करें तो इनके द्वौरा सिपाही कीमा चारों अप्शन को इसलिए बताया जा प्रगति और समाज के लेखक कौन है अब तक आपका एंसर भी आगया होगा इसको हम बहुत बार डिसकस भी कर चुके प्रश्णों के अंदर की प्रगति और समाज के लेखक कौन है तो इसका जो राइट एंसर आना चाहिए वह नामवार सिंह के साथ इसका सही एंसर चला जाएगा और बालकृष्ण भार तो यह तो बात चीत के हैं और जय परकास नरायन यह संपूर्ण करांति के हैं और के लेखक कौन है तो इसके जो राइट एंसर हो जाएगा इसका हम जिक्र किये थे हो एनका नाम ही नहीं दिया गया है तो D में option माली जी के हस्ते वे मेरा अकिलापन के जो लेखाक है वह मल्याग्य जी है क्योंकि मुहरा के इसके द्वारा जो पार्ट लिखा गया है वह तो सिपाही की मा लिखा गया है तो मल्याग्य इसका राइट एंसर हो जेगा मल्याग्या यहाँ पर option टाइप गलत हो गया है मल्याग्य इसका साई एंसर हो जेगा हस्ते वे मेरा अकिलापन के तो याद रखेगा option नमबर यहाँ पर कोई भी नहीं है इसका अलग से एंसर है मल्याग्या हस्ते वे मेरा अकिलापन के जो लेखाक है वह मल्यक गेजी है यानि कि ये वाला अप्सन जो अप्सन नमर फाइप में है ठीक नेक्षन प्रस्ण है कि उदे परकास जी कीस पत्रिका के संपादक थे काफी महत्यपूर प्रस्ण है कि उदे परकास जी कीस पत्रिका के संपादक थे तो इसका राइट एंसर होजेगा दीन क्या नहीं हो सकेंगे काफी महत्तिपूर प्रश्ण है दोस्तों तो अब तक आपका इंसर भी आ गया होगा तो बल्वान तो होगा नहीं क्यूंकि भायवित का बात हो है धनवान भी नहीं होगा और ग्यान भी नहीं होगा तो अपसमर जो ए बाच ये बिलकुल ही सही अंसर होजेगा मिद्धावी उसे कहते हैं कि जो लोग भाइबित हैं वे क्या नहीं हो सकेंगे तो मिद्धावी हो सेकेंगे यानि कि option number जो A है उनका बिल्कुल ही सही answer हो जएगा और बात करें 13 प्रस्ण के बारे में कि जैसी के द्वारा जैसी का जन्म अस्थान था तो बनारस, दिली, अजमेरी और अमेठी तो जैसी का जन्म गया था हम बताते हैं करवाः, करवाः इनके द्वारा पार्ट लिखा गया था करवाः और एक इनके द्वारा एक के उस्तक लिखा गया था पढ़मावत यह याद रखिेगा इसे रिलेटेड एक भी प्रश्ण तरॉपनाई शुटेगा जैसी के से सर लकार के कभी कौन है तो ये तो इनका नाम में ही इसका अंसर छुपा हुआ है तो सोह सगर के जो कभी हैं वह तूर्ट दाश ही नो APS主 है उनका बिल्कुल क्यां सही अंसर नेक्ट नपरस्न है कि तूसी दाश का मूल नाम क्या था काफी महत्पुन प्रस्ण है दोस्तों कि तूलसी दास का मूल नाम क्या था तो अब तक आपका इंसर भी आज चुका होगा है और यहां प्रस्ण है कि भक्त माला के रचैता कोई है कवीरदास गुरुनानक रैदास या नाभादास तो भक्त माला के जो रचैता है दोस्तों वह नाभादास यानिकि डी के साथ इसका सही आज़ा चला जाएगा और बात करें भूशन की सकाल के कभी हैं काफी भी भी आई प्रस्ण है दोस्तों अगर इस सेशन को अच्छे से त्यारी कर लेते हैं इसी रीज को तो एक भी प्रस्ण तर नहीं चुटेगा दोस्तों तो भूशन की सकाल के कभी है तो अब तक आपका एंसर भी आ चुका होगा तो इसका राइट एंसर होजेगा भक्ति काल के भूशन जी कभी है यानि का अपसर नमार जो भी है सही एंसर हो जेगा और यहाँ प्रस्ण है कि तुमुल कुलाहल कलह में शिर्षा कभीता के रचेता कौन है तुमुल कुलाहल कलह के रचेता कौन है तो अब तक आपका एंसर भी आचुका होगा कि जो जैसंकर परसादज हैं उनका बिलकुल ही राइट एंसर हो जगा और यहाँ प्रस्ने के सुभधरा कुमारी चोहान की लीखी कवीता कौन सी है तो बताना है इसका राइट एंसर क्या आना चाहिए तो सुभधरा कुमारी चोहान के द्वाज़र द्वारा जो लीखी जो कबीता है वह पुत्र बियोग है यानिकी ऑफसन बाज डी है इसका राईट एंसर हो जएगा और एक प्रस्थन है कि प्यारे नन्हे बेटे को तो प्यारे नन्हे बेटे के द्वारा इसके जो लेखा के हैं वह भीनोत कुमार सुकल जी यानिकी इसके लेखा के और हार जीत के जो लेखा के हैं वह हैं असुक बाचपेई जी और गाओं का घर ये ग्यानेंदर पती जी हैं याद रखे काफी मत्पूर्श वाल है कि सुबादरा कुमार चुहान के द्वारा जो लिखी कभीता है वह पुत्र भी हो गया और प्यारे नन्हें बेटे कभी कभी शिरोमणी कभी रतन या कभी भूशन तो समसेर बहादूर्श नहीं को हिंदी सहीत्य में इन्हें क्या कहा जाता है अब तक आपका एंसर भी आ चुका होगा इन्हें कभी कहा जाता है यानिकि इसका सही एंसर होजेगा और बात करें इनिमें से मुक्ति बोध की मुक्ति बोध की है यानिकि अप्सन नमबर जो भी है इसका राइट एंसर होजेगा और हार जी तो जानते ही है असोग बच्वेई की है और अधिनायक जो पार्ट के जो लेखक है वह हैं रगभीर सहाय जी तो याद रहेखेगा अप्सन नमबर भी और यहां प्रस्णे की पाठ्य पूस्तक में रगभीर सहाय की संकलित अधिनायक कभीता कैसी कभीता है आपको बताना है कैसी कभीता है ब्यांग परधान या बीर रस परधान या हास्य परधान या रोमांस परधान तो रगभीर सहाय की संकलित जो अधिनायक कभीता है आपको बताना है कैसी कभीत तो इसका जो राइट एंसर होना चाहिए वा व्यांग ये परधान यानिका अप्सन नमर जो ए है उसका बिल्कुल ही सही एंसर होजेगा नेक्षन प्रश्ण है कि प्यारे नन्हे बेटे को कभीता में लोहा किसका परती के काफी भी भी प्रश्ण है दोस्तों काफी और बात करें 24 नमर प्रश्ण के बारे में कि इन में कौन इन में असुक बचपेई की कौन सी रश्णा है बताना है इस में से कौन सी जो रश्णा है वो असुक बचपेई की है तो अब तक आपका इंसर भी आ चुका होगा 24 का क्या एंसर आना चाहिए तो असुक बचपेई के द्वरह जो कभीता है वह हार जीट जानते हैं मलिक मुहमा जायसीजी जी है और कभीत के दिसलिए इसलिए डिसकस करा रहे हैं ताकि एक भी प्रशनोतर अब न चुटे और आपको पूरता याद हो जाए बार बार प्रैक्टिस से क्या होता है कि आपको याद भी हो जाता है क्योंकि practice is the key of success ग्यानेंद्र पती जी किस यूग के कभी हैं अधुनिकाल, अत्याधुनिकाल, रितिकाल या प्रेमचंदकाल तो ग्यानेंद्र पती जी किस यूग के कभी हैं वह इसका जो right answer होना चाहिए वह अधुनिकाल के साथ इसका सही answer हो जेगा निका option number जो A ही इसका बिल्कुल ही सही answer हो जाएगा और यहां से सुरू होता है व्याकराण कि राष्ट का भवाचक संग्या क्या होगा काफी मत पूर्ष वाले कि राष्ट का भवाचक संग्या क्या होगा राष्ट Y A, राष्ट Y A, या D है इन沒關係, तो भावाचक संगय पुछा है, तो राष्ट Y A हो जाएगा जाहिल सी बाते है, जिसे हम लोग उनिभाव कर सकते हैं तो राष्ट Y A के साथ इसका सही अंसर चला जाएगा, और में मैं सब्दे निमलीखित में कौन सा सब्द है कौन सा है अगर बताना है मैं तो यह जो है मैं यह सर्वनाम के साथ इसका राइट एंसा चला जाएगा सर्वनाम होता है मैं दोस्तो अब पुछता कि इस सर्वनाम कीतने परकार को होते तो छोग भेद और यहां पर फुझा बिशेशन के चार भेद संग्या के पांच भेद याद रखेगा और यहां प्रस्ण की जल का बिशेशन क्या होगा जल का तो जाहिल सी बात है आपका एंसर भी आ चुका होगा कि जल का जलिये ही होता है जटिल तो यह तो जटिल कहने का अर्थ है यह कठोर तो जल तो कठोर होता नहीं तो जल का जलिये बीशेशन हो जाएगा अप्सन नमर जो ए है इसका राइट एंसर हो जाएगा कर्मवाच्य का उधारन है अगो बताने कर्मवाच्य का उधारन कौन सा है तो इसका जो मुख्यता उधारन होता है कामना से चीठी लिखी जाती है कामना से चीठी लिखी जाती है सवाल है कि कर्म वाच्चे का उधारन है तो कामना से लिखी चीठी ही होता है मैं आम खाया है वाक्य का उधारन है तो मैं आम खाया है वाक्य उधारन है ये कैसा वाक्य है तो ये आसत्र भूत है यानि कि ये भूत काल का बात क्या गिया है यानि कि पहले आप आम खा चुके है तो आप भूत काल के ही बात करें हैं बरतमान काल का तो होगा नहीं कियोंकि मैं आम खाता हूँ ये बरतमान काल का ये वाक्य हो जाएगा लेकिन मैं आम खाया है यानि कि कॉप खाये हैं आपको पाता नहीं है तो यह भूत काल के साथ इसका सही अंसर चला जाएगा आसथ्रे भूत काल क्योंकि अभी अभी यह काम किये हैं ठीक यही इसका राइट एंसर हो जाएगा और यहां पर प्रश्न है कि लाड़का पियर से गीर पड़ा इसमें कीस कारक की भी भगती लगी है काफी मत्पूर्स वाले दूस्तों कि लड़का पेंड से गीर परा इसमें कीस कारक की भगती लगी है तो अब तक आपका इंसर भी आ चुका होगा क्या आना चाहिए राइचक के साथ इसका राइट अंसर चला जएगा क्योंकि क्या होते पत्राणी पतंते यानिकि ब्रिक्च पत्र गिरते यानिकि ब्रिक्च से लड़का गिर गया है तो वही अपधान कारक की साथ इसका राइट एंसर चले क्योंकि अलगाव यहां पे हो रहा है तो अलगाव पिर्ण और लल्डगा के बीच है तो वह अपदान कारा के साथ इसका सही एंसर चला जाएगा और यहां पर प्रस्ने कि कॉभी का स्टिलिंग रूप क्या होता है काफी महत्यपूर्ट सवाल ह कि कॉभी का स्टिलिंग रूप क्या होता है तो वह कॉभ इत्री होता है कॉभ इत्री तो अप्सन नमर जो भी है इसका राइट एंसर होजेगा कॉभ इत्री इसका सही एंसर होजेगा अध्यापका स्टिलिंग रूप क्या होगा यह तो प्रस्ने देखते ही आपका एंसर आ कि यह सेशन आपको कैसा लगा क्या इस सेशन को और अधिक चलाना चाहिए एक बाद जरूर कमेंट किजिएगा इसी परकार से थोड़ा सा कौन निपात है थोड़ा सा तो थोड़ा सा आपको बताने कौन सा निपात है तो तूलना बोधक है कि यहां पर तूलना किया जा रहा ह कि थोड़ा सा कौम ज़ादा ये तूलना बोधक वाक्य है दोस्तों यानि कि अपसर मार जो बी है इसका राइट एंसर हो जएगा और दहेज का लिंग निरने क्या होगा दहेज जो लेते हैं खासकर लड़का पाती ही लेते हैं तो लड़का तो जाहिसी बाद है वह के साथ इसका राइट एंसर हो जएगा आप कभी नहीं भूल पाएंगे कि दहेज एक कौन सा लिंग निरने है तो खासकर लड़का के और से दहेज लिया जाता है तो यह पूलिंग इसका राइट एंसर हो जएगा और पुछा जाता है कि पूस्ता का लिंग निरने क्या तो चलिए नेक्ष्ण प्रस्ण को देखते हैं और यहाँ पे जो प्रस्ण आप देख रहे हैं काफी महत्यपुन प्रस्ण है इसे रिलेटर दो प्रस्ण आपके बोड एक्जामें 100% रहेंगे ही रहेंगे कि कारक के कितने भेद होते हैं या तो कारक के पुछेंगे तो कारक के जाहिसी वार्थे वो आठ भेद होते हैं और साथ तो ये तो होता नहीं है चो जो होता है ये सर्वनाम का भेद होता है सर्वनाम के चो भेद होते हैं संग्या के पांच भेद होते हैं और यहाँ पे बात करें बिशेशन के एक पुछता है तो बिशेशन के चार भेदोते हैं याद रखेगा चारों प्रश्ण में से 102 प्रश्ण उतर 100% बोर्ड इगजामे रहेंगे ही रहेंगे तो आप चारों को अच्छे से याद कर लिजेगा कारा के 8 भेदोते हैं चोसरवनाम के पांच सग्या के बिशेशन के 4 भेदोते हैं और याँ पे प्रशन है कि सच्चीतर का सही संधी बीचेद क्या होना चाहिए तो सच्चीतर का जो सही संधी बीचेदोगा अब तक आपका एंसर भी आ ज़ना चाहिए क्योंकि बहुत बार आपके बीचे इस प्राशने को हम डिसकस किये थे तो सच जोर चरीत्रे तो इसका राइट एंसर हो जगा अपसन नमबर अब तक समाझ में आगे आगा होगा कि इसका एंसर क्या आना चाहिए तो C के साथ इसका राइट एंसर हो जगा सच रित्रे का जो सही संदी बीचे देगा सच जोर चरीत्रे इसका राइट एंसर हो जगा और यहाँ पर प्रस्णे के स्वागत का सही संदी बीचे देख क्या होना चाहिए तो स्वागत तो यह क्या होता है सू जोर आगत सू आगत तो अब तक आपको एंसर भी मालूम चल गया होगा कि इसका राइट एंसर क्या होना चाहिए तो अप्शन बर जो डी है इसका राइट एंसर हो जेगा सुआगत का सही संदी पिछे होता है सुजोर आगत और यहाँ प्रस्ण है कि देव कन्या में कौन से समास है काफी महत्यपूर प्रस्ण है कि देव कन्या कौन से समास है तो आपको सही से बताते हैं कि देव कन्या में क्या होता है इसमें तत्थ पूरु समास है और अभ्याई भाव में क्या होता है इसका एक महत्यपूर उधारन है यह धाकर नहीं कहते हैं यहीं सभी द्वान समाज के उधारन होते हैं याद रखेगा और रात का पर्यवाची स्ब्द क्या होता है तो रात तो रात का तो कानन तो होगा नहीं पादप तो होगा नहीं किन तेरा ये नीशा को ही कहा जाता है यानि का अपसर मर्ज जो डी है इसका राईट आंसर होज़ेगा नीशा जो रात को कहते हैं परयवाची सब्दे गंगा का परयवाची सब्दे क्या होगा इंदिरा, मंदाकनी, गौरी, अईंदू तो इस प्रशनि के बारे में भी हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं कि गंगा का परिवाची सब्द क्या होना चाहिए तो मंदाकनी जो भी दोस्त अप्सन नमबर बी के बारे में कमेंट किये हैं उनका बिर्गुल ही सही अंसर रोजेगा मंदाकनी और यहां परसने कि अपमान का बिप्रितार्थक सब्द क्या होगा काफी महत्पूर परसने दोस्तों कि अपमान का बिप्रितार्थक सब्द क्या होना चाहिए तो अपमान इजद तो होगा नहीं क्योंकि बिप्रितार्थक पुछा है तो बेईजद सम्मान प्रतिष्टा तो अपमान का बिप्रितार्थक पुछा जाता है तो यहाँ पे सम्मान के साथ इसका राइट एंसर हो जाएगा और इज़त का बिप्रितार्थक पुछता तो यह बे इज़त हो जाता यहाँ कि एक तरह सही इसका राइट एंसर हो जाएगा option number C कही याद रखेगा अपमान का संब्मान हो जाएगा और उपकार का बीपरितार्थक पुछाहे यह काफी बार आपके बीचे किस किये हैं कि उपकार का अपकार होता है बीपरितार्थक सब्सक्राइब करते हैं तो वह सू जो आगत होता है और हम जानते हैं कि जो उपसर्ग होता है उसका पहला पद परधान होता है और अन्तिम सब्द जो है एक सब्द होता है तो सू के साथ इसका राइट एंसर होजेगा यानि कि option number जो C है इसका right answer हो जएगा अब तक आपको समझ में आच चुका होगा और यहाँ प्रस्ट की on-pud में कौन सा उपसर्ग है तो on-pud on-pud में कौन सा उपसर्ग है तो अब तक आपका answer भी आच चुका होगा कि पहला पद परधान है और पढ़ जो होता है यह एक परकार का सब्द है तो on इसका right answer होजएगा डी लड़का में कौन सा पढ़ते है अगर बताते हैं लड़का में कौन सा पढ़ते है तो इसका जो राइट एंसर होज़ेगा क्योंकि लड़का तो लड़का इसमें आका पड़ते है एक option नमर जो बी है इसका राइट एंसर होज़ेगा यहाँ पर लड़का नहीं लड़ाका होगा ठीक लड़ाका लड़ाका लड़का तो क्योंकि इसमें A परतिय हो जाता ठीक अगर लड़का रहता तो A परते अगर यहाँ पे Option Number B के बारे में कहा जाए तो यहाँ पे लड़ाका के साथ इसका राइट एंसर चला जाएगा ठीक तो Option Number B है इसका राइट एंसर हो जाता है के लिए एक सब्द क्या हो गया और एक सब्द के लिए एक सब्द है कि जो कुछ नहीं चाहता है उसके लिए क्या होना चाहिए तो इसका जो राइट एंसर हो जेगा यहां पर जो कुछ नहीं जानता हो ठीक जो कुछ नहीं जानता है यहां पर जो सब को जानता है उसे सरभग्य कहते हैं जो कुछ नहीं जानता है उसे अग्य कहते हैं ठीक और यहां पर प्रशने की जल का अर्थ क्या होता है तो जल का तो इसका राइट अंसर होजेगा परतिष्टा इसका सही अंसर होजेगा और नाक का बाल होना मुहावरे का और्थ क्या होना चाहिए तो काफी मत्त पूर्परस्णी की नाक का बाल होना तो यह होता है मैं यह कोई व्यक्ति है उसका पूत्र उसका नाक का बाल है तो अतिप प्रिये होना यानिकि अप्सन नमर जो डी है इसका राइट एंसर हो जाएगा जो भी अगर नाक अगर जीस प परकार से इस महत्तपूर सेशन को यहीं पर खत्म करते हैं अगर यह सेशन आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जोरूर कीजिएगा दोस्तो और चानल पर नए जुड़ हो तो चानल को जोरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी तरह से महत्तपूर सेशन आते रहेंगे त थैंक यू